देखिए आपके सामने क्वेश्चन है, <clears throat> पढ़ ले क्वेश्चन, हालाँकि आपने कर लिया होगा लेकिन फिर भी एक बार मैं पढ़ के कर देता हूं आपको ये क्वेश्चन। क्या कहता है क्वेश्चन में, a company purchase a second hand machinery एक दो दो हजार अठारह, एक दो दो हजार अठारह में एक सेकेंड हैंड मशीनरी खरीदा, दैट इज एम वन। कितने का खरीदा? पचास हजार। And paid eleven thousand over hauling, paid and paid for hauling पांच हजार इंस्टॉलेशन कंप्लीट। तो भैया स्पेंड कर दिया इस पे। पुरानी मशीन खरीदो, अगर यही खर्चा ना आप करते जैसे कि हमने फरवरी में खरीदा और खर्चा आप मार्च में करते सपोज करो, तो वो खर्चा ऐड नहीं होगा। खर्चा कौन सा ऐड होगा? जो खर्चा खरीदते समय किया गया, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। <clears throat> तो स्पेंड कितने कर दिए? ग्यारह और पांच सोलह हजार रुपए टोटल कर देते हैं, सोलह हजार। And which was completed by इकतीस तीन दो हजार अठारह, और ये मशीनरी चलने लायक हो गया इकतीस तीन दो हजार अठारह से ये मशीनरी रेडी टू यूज हो गया। समझ रहे हो? खरीदा था मैंने फरवरी में, पूरा फरवरी गया और पूरा मार्च गया। इसमें खर्चा करने के बाद हमारा छियासठ हजार रुपए का इकतीस मार्च। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन जो है यहाँ पे कि सर डेप्रीशिएशन हम इस दिन से चार्ज करेंगे या डेप्रीशिएशन हम इस दिन के बाद से चार्ज करेंगे, बताइए। आगे क्या कहता है सिक्सटी सिक्स, चलिए आगे देख लेते हैं। The company provide depreciation machine पे fifteen percent diminishing balance method, balance method from the date of put to use. एक शब्द है यहाँ पे put to use. Put to use का मतलब क्या होता है? जिस दिन से आप एसेट्स को इस्तेमाल करना चालू करते हो उसे बोला जाता है पुट टू यूज। तो मींस आपने एसेट्स को इस्तेमाल करना चालू कब से कर दिया?
जब आपके लिए वो क्या हो चुका है, रेडी हो चुका है। बुक 31 दिसंबर को एवरी ईयर क्लोज होगा। 1/10/2019 को रिपेयर वर्क चला है। 1/10/2019 में कुछ समय बाद रिपेयर कैरिड किया है मशीन पे 5000। तो दूसरा क्वेश्चन, क्या ये 5000 रुपए ये एड ऑन होगा? मैंने क्या कहा कि जब कभी कोई भी मशीनरी आप खरीदते हो, खरीदते टाइम पे एक्स वाई जेड कोई भी एक्सपेंस हो वो ऐड हो जाएगा। उसके फर्दर बाद कोई भी खर्चा होता है जो कि मेजर कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं है वो ऐड नहीं होगा। पेड द सेम, सर इसका कोई मतलब नहीं आता। द मशीन वाज सोल्ड 31/10/2020 में 11,000 का एंड 1,000 रुपए पेड आपका डिसमेंटलिंग चार्ज। मतलब भैया जब मैं 11,000 का बेच रहा था, जैसे मैं ये एसी बेचूं किसी को तो मैं उतार के नहीं दे सकता उसको, मेरे पास जो एसी लगा हुआ है, है ना, पहले वो बुलाऊँगा, वो प्रॉपर तरीके से गैस वैस का निकाल के देगा। तो डिसमेंटलिंग का मतलब होता है कि उस चीज को जो फिटिंग है उस चीज को खत्म करने को डिसमेंटलिंग बोला जाता है। प्रिपेयर मशीनरी अकाउंट 18 से लेके 20 तक का। <clears throat> The accounting period and December. एक ही मशीनरी है और एक ही मशीनरी से सब कुछ करना है। पहले एक बार आप भी क्वेश्चन पढ़ लीजिए, फिर बताइए कोई डाउट, कोई बताइए डाउट। एक बार बुक दिखाइए, पहले एक बार आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए। सेम कोई डाउट है क्वेश्चन में? नहीं। अब फाइनली अगर देखा जाए तो मशीनरी की कीमत जो है ना इस डेट पे, यानी ये जो वैल्यू 31 मार्च है, तो यानी अगर मैं आपसे कहूँ कि 1/4/2018 में हमारे पास मशीनरी 66,000 का है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। और डेप्रीशिएशन साल के एंड में लगेगा, दैट इज 31/12/2018। तो 66,000 पे 15% रेट के हिसाब से, 66,000 पे 15 divided by 100 into nine by twelve, nine month कितने, 7,025 माइनस करके बचेगा बैलेंस 55। इसके बाद अगेन 31/12/2019 जो हमने एसेट्स बेचा है ना उसका डेट याद रखना, 1/10/2019 को बेचा है। फिर डेप्रिसिएशन डिमिनिशिंग है, Five eight five seven five पे पंद्रह परसेंट, दैट इज एट सेवन। अब देखो एक दस उन्नीस को बेचा है, राइट, तो ये तो अठारह था, उन्नीस, अब ये बारह हो गया। तो आपको पहले डिसाइड करना होगा कि मशीनरी में पूरे साल का डेप्रिसिएशन लगेगा या पहले ही। मशीन कब सोल्ड हुआ है, तो इसका मतलब हम इकतीस बारह तक तो डेप्रिसिएशन लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते? बारह तक नहीं लगा सकते क्योंकि ये एसेट्स बिक गया है। तो दैट्स वाई डेप्रिसिएशन तो लगेगा इस पे सिर्फ और सिर्फ एक दस दो हजार उन्नीस, क्योंकि ये है एक एक उन्नीस। ध्यान से देखो बैलेंस को तो, क्योंकि जनवरी आ गया और ईयर चेंज हो गया। तो कितने महीने का लगेगा दस तक देखा जाए तो टोटल नाइन मंथ का डेप्रिसिएशन अगेन लग जाएगा। अट्ठावन पाँच सौ पचहत्तर पे टेन है, हाँ तीस सितंबर है ना, तो जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, नहीं टेन का क्यों लगेगा, नाइन का ही लगेगा। एक दस को तो बेच ही दिया उसने, देखो हाँ फिफ्टीन परसेंट ये लग गया हमारा सिक्स फाइव नाइन जीरो, ठीक है, हाँ वन पाँच सौ पचहत्तर, तो ये आ गया हमारा five one nine eight five. Clear है। अब इसको आपने सोल्ड कर दिया सर। सर जब बेचा कितने का बेचा आपका, भले ही एक हजार तो डिसमेंटल लग गया, ग्यारह हजार रुपए आपको मिले थे, तो अल्टीमेटली आपने दस का ही बेचा ना, एक हजार तो कट ही गए, तो मीन्स आपके दस हजार ही जेब में आए, तो आपका लॉस हो गया इकतालीस नौ सौ। बस इस क्वेश्चन के अंदर मेन खास बात क्या था क्वेश्चन करने में सर, इस क्वेश्चन के अंदर खास बात था कि हमने खरीदा किसी और दिन और डेप्रिसिएशन चार्ज किसी और दिन से किया, एक रिपेयर भी मेजर पार्ट आ गया बीच में। पोस्टिंग देखिए कितना सिंपल तरीके से हो जाएगा इसका। सबसे पहले आप कब मानेंगे खरीदा, वही डेट लिखोगे आप, कब खरीदा, एक दो, टू बैंक। सर खरीदा आपने कितने का, और डेप्रीशिएशन वगैरह इकतीस तीन को, सॉरी यूज जो रिपेयर किया है टू बैंक से, जो भी आपने खर्चा वगैरह करा है, इंस्टॉलेशन चार्ज टोटल सोलह हजार, और इकतीस बारह अठारह को बाई साइड में लग जाएगा डेप्रीशिएशन, कितना लग गया सेवन फोर टू फाइव।
सिक्सटी सिक्स थाउजेंड और ये भी आ गया सिक्सटी सिक्स थाउजेंड और बाय बैलेंस सीडी माइनस करके आ जाएगा हमारा five eight five seven five, इकतीस बारह अठारह। अब क्या डेट आ जाएगा, एक एक उन्नीस, to balance BD five eight five seven five. अब डेप्रीसिएशन लगेगा कब, एक दस उन्नीस बाय डेप्रीसिएशन सर कितना लगा, six five nine zero by bank से आपने बेच दिया, कितने का। अब देखो बैंक से बेचने के दो कारण है, या तो आप दस का बेचो या ग्यारह का बेचो। अगर ग्यारह का बेचते हो तो इधर खर्चा भी दिखाना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो हम सीधा दस का ही मानेंगे डिसमेंटल चार्ज को हटा के। फिर बाय हमारा प्रॉफिट एंड लॉस से क्या हो गया, लॉस कितने हो गए, इकतालीस हजार नौ सौ पिचासी। ये सारा काम हुआ है इकतीस बारह, इकतीस सॉरी एक, एक दस को ही हुआ है, ठीक है। अब कुछ बचा नहीं, दोनों साइड एग्जैक्टली सेम आ जाएगा ये five eight five seven five, five eight five seven five. बताइए कोई डाउट, क्लियर है? कितना है? अच्छा, एक दस को रिपेयर हुआ है, मैंने रिपेयर वाले दिन बेच दिया इसको, चलो ध्यान नहीं दिया। एक दस बीस को रिपेयर हुआ है, मतलब बेचा है ना, एक दस बीस, यानी तो और डेप लगेगा फिर तो। मैं थोड़ा चेंज कर रहा हूँ यहाँ पे, तो इकतीस बारह उन्नीस में डेप लगेगा पूरे पंद्रह परसेंट। अट्ठावन पाँच सौ पचहत्तर into eight seven eight six four nine seven eight nine, एक एक दो हजार बीस। कब बेचा है, एक दस को ना, इकतीस दस को, इकतीस दस दो हजार बीस। अब दस महीने का लग जाएगा ना। Six two two four.
ये आ गया तिरतालीस पाँच सौ पैंसठ, एक इकतीस दस दो हजार बीस, और बेचा कितने का, तो लॉस कितने का आ गया, तैंतीस पाँच सौ पैंसठ। बस ये ईयर बढ़ गया, बाकी कॉन्सेप्ट पूरा सेम है। तो यहाँ पे बस डेप्रिसिएशन चेंज कर देते हैं। चलिए ये हो जाएगा इकतीस बारह और बस एट सेवन एट सिक्स, और इकतीस बारह को ही by balance C D four nine seven eight nine, एक एक बीस to balance four nine seven eight nine. अब बिक जाएगा ना। इकतीस दस को बाय डेप्रीशिएशन सर सिक्स टू टू फोर, इकतीस दस को बाय बैंक से सेल दस हजार, और इकतीस दस को ही बाय प्रॉफिट एंड लॉस से लॉस। अब लॉस भी चेक कर लेना, अब ये मैच हो जाएगा। और डेट का मिस्टेक हो गया ना, और मिस्टेक क्या था, ये डेट बेचने का ये वाला है और मैंने ये वाला डेट देख लिया था, बस इतना मिस्टेक है। तो बेचने का डेट है सर ये नहीं है, सोल्ड जो बेचने का डेट है इकतीस दस दो हजार बीस, ठीक है, करेक्ट कर लीजिएगा इसको, नोटिंग तो किया नहीं होगा। चलिए अभी देखते हैं, एक और क्वेश्चन करेंगे। स्क्रीन क्लियर नहीं है, ओके नाउ चेक करिए, स्क्रीन क्लियर हो गई होगी, प्लीज चेक करिए अब आप। अभी चेक करिए, क्लियर हो गई स्क्रीन। डोंट वरी, ये वीडियो आपको क्लीन अपलोड मिलेगा, ठीक है। बाकी मेरा मानना है ये तो मैंने क्वेश्चंस कर दिया है, आप सेल्फ करेंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा।